दोस्तों बजेट पे हो, CNG गाड़ी खरीदना चाहते हो, तो मैं आपके लिए लेकर आये हो, 10 ऐसी गाड़िया जो 10 लाग की नीचे CNG में अवेलेबल है, चलो शुरू करते हैं, पहले दोस्तों मारूती सुजुकी सिलेरियो, ये आपको 6.73 लाक से शुरू होती है, और VXI में अवेलेबल है, और मायलेज, मायलेज मारूती सुजुकी की गाड़ी है, तो 35 किलो मिटर पर केजी का मायलेज देख जाता है, और फीचर की बात करें, तो आइडल स्टार्ट स्टॉप और डूल टोन इंटीरियर जैसे फीचर देखने को मिल जाता है, जो की एक मॉडरन लुक दे देती है, हाँ, मुझे पर्सनली जो है, पहली वाली सिलेरियों ज्यादा पसंद है, पर नई वाली सिलेरियों भी काफी अच्छी है, इसमें आपको थ्री सिलेंडर इंजिन और एक एडिक्वेट पावर भी दिख जाती है, नेक्स्ट है दोस्तों मारूती कि वागेनार क्यों रेकमेंड कर रहे हैं, देखिए वागेनार जितनी आपको बोरिंग लगती होगी, नहीं लेकर भी पुरानी ये लगती है, ये एक बात तो सही है कि वागेनार इंडिया का आज का वर्क हॉर्स बन चुका है, हाँ, कैबी वालों को भी पसंद है और अव आपको वन लीटर थ्री सिलेंडर इंजन अवेलेबल है, ये आपको VXI CNG वेरेंट के साथ 10 लाग के अंडर मिल जाएगे, इसके एग्जाक्ट प्राइस है दोस्तों 5.74 लाग एक शोरूम और माइलेज 33.85 किलोमिटर पर केजी, इसके की फीचर हम कह सकते हैं, एक कॉम्प नेक्स गाड़ी आती है दोस्तों मारूती सुजूकी की स्विफ्ट, स्विफ्ट जब आई थी दोस्तों एक हैंसम कार थी, बहुत अच्छा हैंडलिंग था पर अब जो है, वो CNG में भी अवेलेबल है, पर आज भी वो एक बहुत अच्छा ऑप्शन बन जाता है, 8.44 लाक काफी अच्छा है, और अगर आपको Android Auto, Apple CarPlay थोड़ा जरूरी है, तो इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा, थोड़ी प्रैक्टिकल गाड़ी चाहिए, थोड़ा बूट स्पेस चाहिए, तो आपके लिए अवेलेबल है, मारूती सुजूकी की डिजायर, हाँ काफी मारू के साथ अवेलेबल है, 70 PS की पावर ये भी देती है, क्योंकि Swift का ही इंजिन है, अगर सेडन की तरफ से देखा दा है दोस्तों, तो इसमें भी फ्यूल एफिशेंसी ज्यादा है, और स्पेस भी बढ़ गई, तो पीछे वाले लोगों को नीरूम भी मिलेगी, वागिनार में 26 किलोमेटर पर केजी का माईलेज दे देगी, पर आप एक चीज नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि Suzuki जैसी माईलेज कोई दूसरी कमपनी दे पाए, और 6.45 लाक से ही आपको अवेलेबल हो जाती है, तो आपने क्यों खरीदनी चाहिए, देखिए, टाटा है, तो एक तो आते है 4 Star NCAP Rating, और दूसरी चीज जो इस सेगमेंट में कोई भी नहीं देता, वो है हार्मन की साउंड सिस्टेम, हाँ, टियाखो में आपको हार्मन की साउंड सिस्टेम मिल जाती है, स्टार्टिंग से ही मिलती है, पर CNG में भी आवेलेबल है, तो आप मजे भी कर रहे हो, और पै 26 ही है, पर अगें, टाटा है, एक तो थोड़ी एफिशेंसी मार खा लेती है, और सुदू की सुदू की है, माइलेज का किंग है, इसके अलावा, टिगॉर में भी आपको एक स्पेशियस गाडी मिल जाती है, लगेज के लिए जगा मिल जाती है, चार लोगों की बैठने की जगा मिल जाती है, हार्मन का साउंड से यह सारी चीज़े आपको टिगॉर के साथ भी मिल जाएगे, फिर हुंड़ाई की तरह बात है दोस्तों, युंड़ाई की पहली गाडी होने वाली है, ग्रैंड आइटेन नियॉस, दोस्तों, CNG ग्रैंड आइटेन जो है, आपको मै चार्जिंग मिल रहा है, एक प्रॉपर टच्स्क्रीन इंफोटेन्मेंट सिस्टेम भी आवेलेबल है, टियागो की आफ्टर मार्केट लगती है, और सुजुकी जो है, वो एकदम अच्छे से इंटीग्रेट नहीं करता है, सिमिलर टो टियागो, अगेन अगर आपको यु इसका माइलेज जो है, वो लगबग 26 किलोमेटर पर केजी का ही देने वाली है, तो रिफाइनमेंट भी अगर जादा चाहिए, माइलेज भी अच्छा चाहिए, टियागो जितना अगर आपको तल जाता है, तो आपके लिए औरा एक अच्छे ऑप्शिन बन जाता है, हाँ, और रुक्ये, सबसे वैल्यू फार मनी गाड़ी यह होने वाली है, अगर आपको साथ लोग लेकर जाने है, प्रीमियम गाड़ी चाहिए, नेक्सा की तरफ से, तो आपके लिए है मारूती सुजूपी की XL6 CNG, ये गाड़ी खरीदने के लिए आपको थोड़ा बजट जो है माइलेज बढ़िया है, एफिशेंसी बढ़िया है, जगे बहुत ज़्यादा है, और रिफार्मिनेंट बहुत बढ़िया है, तो क्या आपने 2,5 लाग ज़्यादा दाल कर XL6 करीदनी चाहिए, ये देखिए अगर आपके नीट्स सैटिस्फाय होते हैं, तो 2 लाग ज़रू तो चलिए भात करते हैं, अगर आपको थोड़ी बहुत अच्छी दिखने वाली गाड़ी और आपको वैगनर नहीं खरीदनी, और सिमिलर इंजिन, सिमिलर पावर फिगर, सिमिलर माइलेज जो है, वह आप खरीदना चाहते हो, तो स्विफ्ट मुझे परसनली काफी तो कैसे करा जाएं, अगर माइलेज बहुत ज्यादा आपको मैटर करता है, तो अगर मुझे सेफटी मैटर करती हो, और मुझे परसनली करती है, तो इसलिए परसनली मुझे इस केस में टियागो आइसी एंच्छी जो है, एक बहतर आप्शन लगता है, अगर आप फीचर्स मुझे बहुत ज्यादा मैटर करती है, मैंने कह रहा हो कि मारूतिय की गाडिया सेफ नहीं होती, वैसे नहीं होती, तकि इससे अच्छा कि दो तीन लोग की फैमिली जो है, टूईलर पर घुमें, एक चीज जाहिर सी है, कि स्विफ्ट अगर ली जाए या फिर कौनसी भी होने वाले हैं, बारिश से जो भी रास्ते पर डेंजर सिच्वेशन बन जाती है, उससे भी तो मैंने कह रहा हूं कि सुजुकी खराब ऑप्शन है, बस मुझे एक सेफटी जो है, वह बहुत ज्यादा मैटर करती है, तो मुझे टियागो आईसे एंजी एक अच्छा सेफटी एक चीज मैटर करती है, अगर आप जाना चाहते हैं, रिफाइंड इंजन है, मतलब सर्विस जो है, वह काफी अच्छी है, बट सर्विस चार्ज होता है, वह थोड़ा जादा है, अगर आपको करना ही पड़ता है, मैंने बोला था दोस्तों कि आगर आपकी फैमिल लोगों को लेकर जाना चाहते हो, तो आप XL6 लीजे, XL6 बहुत अच्छा ऑप्शन है, पर आगर आप थोड़ा बजेक पर हो तो आप LTE की तरफ भी देख सकते हो, XL6 थोड़ा आपको लग्जूरियस लगेगा, LTE जो है, वह और आपको एक सस्ती गाड़ी देखने को मिल ज अच्छा है, इंजिन थोड़ा इफ ही चल जाएगा, क्योंकि वैसे भी मैं काम कर रहा हूं उससे, अगर आपने 4-cylinder refined engine नहीं चला है, तो आपको क्या ही पता कि क्या ही मजा आएगा, मतलब फरक क्या पड़ेगा, तो इस केस में दोस्तों मैं Tiago i CNG की तरफ चले जाओंग आपको क्या लगता है मुझे कमेंट्स में बताइए